Hello Friends, स्वागत है आप सबका मेरे YouTube channel Vikas31Tech पर। तो फ्रेंड्स, अगर आप एक यूट्यूबर हैं और आपने काफ़ी मेहनत करके अपने YouTube चैनल के ऊपर 1000 सब्सक्राइबर और 4000 घंटे का क्राइटेरिया जो है वो पूरा कर लिया है और अब आप अपने चैनल को मोनेटाइजेशन के लिए भेजने जा रहे हैं, आप अपने चैनल से पैसे कमाना चाहते हैं उसे Monetize करवा के, तो फ्रेंड्स मैं आपको यहाँ पे एक चीज़ बताना चाहता हूँ कि मोनेटाइजेशन में भेजने से पहले आपको ये पता होना चाहिए कि YouTube आपके चैनल पे किन किन चीज़ों को चेक करता है। जैसा कि आपको पता है कि YouTube पर काफ़ी ज़्यादा नए नए अपडेट आते रहते हैं, YouTube एल्गोरिदम में काफ़ी ज़्यादा चेंजेस करता रहता है, तो आपको इन चीज़ों का जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में मैं आपको सिखाने वाला हूं कि मोनेटाइजेशन में भेजने से पहले YouTube आपके चैनल के ऊपर किन किन चीज़ों को चेक करता है। तो बहुत ही ज़्यादा इंफॉर्मेटिव वीडियो है, तो वीडियो को पूरा लास्ट तक ज़रूर देखिएगा, तभी आपको अच्छे से समझ में आएगा। अब वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं, पहली बार मेरे चैनल के ऊपर आए हैं, तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल को ऑन करके उसे ऑल पे सेट कर लें, जिससे आपको मेरी आने वाली हर एक नई वीडियो की अपडेट सबसे पहले मिले। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं।
तो फ्रेंड्स, हम आ चुके हैं अपने मोबाइल फ़ोन की स्क्रीन के ऊपर, जैसा कि आप देख सकते हैं। तो यहाँ पे हम सबसे पहले वाई टी स्टूडियो के अंदर जाएंगे। तो वाई टी स्टूडियो के अंदर जाके मैं आपको पहले मेन मेन चीज़ें बता देता हूँ कि क्या चेक किया जाता है। तो ये आप देख सकते हैं मेरे वाई टी स्टूडियो का डैशबोर्ड है, डमी अकाउंट से साइन इन कर रखा है मैंने, ठीक है। यहाँ पे आपको नीचे टैब्स दिखाई दे रहे होंगे, डैशबोर्ड, कंटेंट, एनालिटिक्स, कमेंट्स और Monetize. तो हम Monetize वाले टैब पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे आपको लिखा हुआ है नीचे how to join, 1000 subscriber और 4000 घंटे का वॉच टाइम होना चाहिए, कोई community, no community guideline strikes, कोई कम्युनिटी गाइडलाइन स्ट्राइक आपके चैनल पे नहीं होनी चाहिए, टू स्टेप वेरिफिकेशन ऑन होना चाहिए, ठीक है। ये मेन मेन चीज़ें हैं। तो मैं अब आपको इसको डिटेल में बताता हूँ। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं हम इस पेज पे आ गए हैं, यहाँ पे ये लिखा हुआ है। तो सबसे पहले YouTube क्या चेक करता है, जो आपका जो YouTube चैनल है, follow all of the YouTube channel monetization policies, जो मतलब YouTube चैनल की पॉलिसीज़ है उनको फॉलो करना चाहिए आपका चैनल। यहाँ पे लिखा भी हुआ है, मैं आपको पढ़ के भी सुना देता हूँ। The YouTube channel monetization policy are a collection of policy that allow you to monetize on YouTube. As a YouTube partner, your agreements, including the YouTube channel monetization policies, require compliance with these monetization policies to potentially earn money on YouTube. मतलब आपका YouTube चैनल जो है, जो आपकी YouTube channel monetization policies हैं उनको कंपाइल करना चाहिए, उसके बाद ही आप इससे YouTube को चैनल को Monetize कर सकते हैं और इससे पैसे कमा सकते हैं। तो ये पहला पॉइंट हो गया। दूसरा है live in a country region where the YouTube partner program is available. तो YouTube क्या चेक करता है कि आप किस कंट्री में किस रीजन में रहते हैं, क्या वहाँ पे जो YouTube पार्टनर प्रोग्राम है, जो इससे पैसे कमाने वाला है, मोनेटाइजेशन वाला जो ये रूल है, क्या यहाँ से आप पैसे कमा सकते हैं इस कंट्री से, तो वो चेक करता है आपकी कंट्री कि आप किस कंट्री में रहते हैं।
और यहाँ पे थर्ड पॉइंट है have no active community guideline strike on your channel, कि आपके चैनल के ऊपर कोई एक्टिव स्ट्राइक तो नहीं है, कोई कम्युनिटी गाइडलाइन स्ट्राइक तो नहीं है, ठीक है, ये चीज़ चेक करता है। फोर्थ नंबर पे have more than four hundred four thousand valid public watch hours in the last twelve month, मतलब आपके चैनल के ऊपर चार हज़ार घंटे का वॉच टाइम होना चाहिए लास्ट तीन सौ पैंसठ दिन के अंदर, मतलब एक साल के अंदर पिछले आपके चैनल के ऊपर चार हज़ार घंटे का वॉच टाइम होना चाहिए। उसके बाद चेक करता है पाँचवें नंबर पे have more than one thousand subscribers, आपके चैनल के ऊपर एक हज़ार सब्सक्राइबर होने चाहिए, ठीक है। उसके बाद सिक्स नंबर पे है have a linked AdSense account, जो आपका YouTube चैनल जो है वो एक एडसेंस अकाउंट से लिंक होना चाहिए जब आप मोनेटाइजेशन के लिए अप्लाई करते हैं उस टाइम पे, ठीक है। तो ये चीज़ें चेक करता है। इसके साथ साथ क्या चेक करता है, आप देख सकते हैं यहाँ पे लिखा हुआ है YouTube partner program application checklist है, टू स्टेप वेरिफिकेशन आपके चैनल के ऊपर ऑन होना चाहिए, ठीक है। Make sure that your channel follows our policies and guidelines that are not any active community guideline strike on it, जो मैंने आपको बता दिया कि कम्युनिटी गाइडलाइन स्ट्राइक नहीं होनी चाहिए और पब्लिक वॉच आवर होना चाहिए। आप देख सकते हैं एक हज़ार सब्सक्राइबर चार हज़ार घंटे का पब्लिक वॉच आवर। तो वैलिड पब्लिक वॉच आवर्स कौन सा होता है वो भी मैं आपको बता देता हूँ यहाँ पे, ठीक है, जिससे आपको पता रहे कि आपका कौन सा वॉच टाइम काउंट होगा और कौन सा नहीं होगा। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे what does valid public watch hour means, मतलब valid public watch hour means का मतलब क्या होता है। Not all watch hours count towards the YouTube partner program threshold, इसमें लिखा है कि सारा जो वॉच टाइम है वो YouTube पार्टनर प्रोग्राम की थ्रेशोल्ड में काउंट नहीं होता। कौन सा होता है, what counts as a public watch hour, watch hour gain from the videos that you have set public, मतलब जो वीडियोस आप पब्लिक करके रखते हैं उनका वॉच टाइम काउंट होता है और किन का नहीं होता वो भी मैं आपको बता देता हूँ। तो यहाँ पे नीचे आप देख सकते हैं किन किन वीडियोस का वॉच टाइम जो है वो मोनेटाइजेशन के लिए काउंट नहीं होता। तो इसमें है अगर आप अपनी वीडियो को प्राइवेट कर देते हैं तो आपकी वीडियो का वॉच टाइम काउंट नहीं होगा, अनलिस्टेड करेंगे तो भी आपकी वीडियो का, किसी भी वीडियो का वॉच टाइम काउंट नहीं होगा। अगर आप कोई वीडियो डाल के उसे डिलीट कर देंगे तो भी उसका वॉच टाइम जो आया होगा वो सारा डिलीट हो जाएगा, वो काउंट नहीं होगा। उसके बाद कोई आप ऐड कैंपेन लगाते हैं, गूगल एड से कोई कैंपेन लगाते हैं तो वहाँ से आपका जो वॉच टाइम है वो काउंट नहीं होता। जो सब्सक्राइबर होते हैं वो बस ऐड होते हैं, लेकिन वॉच टाइम वहाँ से काउंट नहीं होता। और video played from the stories and short video shelf, मतलब जो शॉर्ट सेल्फ में और स्टोरीज़ में जो वीडियो प्ले करके देखते हैं ऑडियंस, वो आपका उससे जो भी वॉच टाइम आएगा वो काउंट नहीं होगा। इसके अलावा जो आप लाइव स्ट्रीम करते हैं जो अनलिस्टेड होती हैं, डिलीटेड होती हैं, उन लाइव स्ट्रीम का जो वॉच टाइम है वो भी आपके मोनेटाइजेशन के लिए काउंट नहीं होगा।
इसके अलावा YouTube चेक करता है कि आपका जो YouTube चैनल है उस पर रिपीटेटिव कंटेंट तो नहीं है। रिपीटेटिव कंटेंट का मतलब है आप एक ही वीडियो को बार बार डालते हैं तो वो YouTube को पता लग जाता है, वो रिपीटेटिव कंटेंट होता है और उसकी वजह से आपका Channel Monetize नहीं होता। तो आपको ये ध्यान रखना है, रिपीटेटिव कंटेंट नहीं डालना है। इसके अलावा YouTube एक चीज़ और चेक करता है कि आपका जो YouTube चैनल है उसके ऊपर रीयूज्ड कंटेंट तो नहीं है, मतलब आपने कोई ऐसी वीडियो YouTube से कॉपी करके तो नहीं डाली हुई, किसी और की वीडियो डाउनलोड करी और YouTube पर डाल दी, तो इस तरह का कंटेंट भी रीयूज्ड कंटेंट की पॉलिसीज़ के अंदर आता है, रीयूज्ड कंटेंट माना जाता है और उस कंडीशन में भी आपका Channel Monetize नहीं होगा। तो ये सारी चीज़ें हैं जो YouTube चेक करता है आपके YouTube चैनल के ऊपर, ठीक है। आप यहाँ पे आके डिटेल में पढ़ भी सकते हैं और मैंने आपको बता भी दी हैं।
तो फ्रेंड्स, अब आप सीख गए होंगे कि आप अपने चैनल को अगर Monetize करवाना चाहते हैं तो YouTube इन चीज़ों को चेक करता है आपके YouTube चैनल के ऊपर। अगर ये सारी चीज़ें सही होती हैं उसके बाद ही आपके चैनल को Monetize किया जाता है और आप उससे अर्निंग कर सकते हैं। अगर फिर भी वीडियो से रिलेटेड कोई क्वेश्चन क्वेरी है आपके माइंड में तो आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो, पसंद आई हो तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें। Thank you.